हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। तो दोस्तों, आप सभी को पता चल ही गया होगा कि आज हम लोग इस वीडियो में किस बारे में बात करेंगे। तो देखिए, आप सभी की समस्या रहती है, हमारी भी समस्या रहती है और बहुत जो भी कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं उन सभी की एक समस्या रहती है कि जीएस जल्दी तैयार नहीं होता है। ओके, कहते हैं जीके बहुत कठिन आ गया था, कोई कंपटीशन एग्ज़ाम देकर आया तो कहता है उसमें जीएस पता नहीं कहाँ से पूछ लिए थे, किस शासक के बारे में पूछ लिया गया, कौन से युद्ध के बारे में पूछ लिया गया, कभी पढ़े ही नहीं थे। तो ऐसी समस्या रहती है। वो कहते हैं कि भाई हमारा रीजनिंग तैयार हो जाता है, मैथ तैयार हो जाता है, इंग्लिश तैयार हो जाता है, लेकिन जहाँ सामान्य ज्ञान की बात आती है, जीएस जीके की बात आती है, वहाँ पर वो कहते हैं कि चाहे जितना पढ़ के जाओ ये कभी तैयार ही नहीं होता है। तो इसलिए मैंने सोचा है कि आपको विशेषकर दो सब्जेक्ट मैं पढ़ाऊँगा अपने इस चैनल पर, एक तो भूगोल पढ़ाऊँगा और एक इतिहास। अगर मुझे समय मिला तो हम और सारी चीज़ें पॉलिटी वगैरह भी पढ़ाएंगे, लेकिन सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे भूगोल और इतिहास से। ओके, और मैं कोई अथेंटिक एक प्रकार से कोई बड़ी बुक नहीं पढ़ाऊंगा कि भाई किसी राइटर की बुक लेके आ गए या फिर डिटेल में एकदम पढ़ा रहे हैं। मैं सिर्फ और सिर्फ आपको छः से बारह तक की NCERT पढ़ाऊंगा, NCERT और SCERT। ओके, दो बुकें होती हैं, एक तो राज्य में चलती हैं या फिर केंद्र में जो चलती है NCERT, तो दो बुकें मैं आपको पढ़ाऊंगा। ओके, अगर NCERT की जो ज़रूरत पड़ी तो उसको पढ़ा दूंगा, S S C R T की ज़रूरत पड़ी तो उसको पढ़ा दूंगा। ओके, तो छः से बारह तक की अगर आप ये किताबें इतिहास, भूगोल, पॉलिटी या फिर जो साइंस वगैरह की किताबें हैं, अगर इनको आप पढ़ लेते हैं तो यकीन मानिए किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की आप तैयारी करें, किसी भी इवन I S P C S की तैयारी जब आप करते हैं, यू पी एस सी जैसे बड़े एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, तो वहाँ आपसे ज़रूर कहा जाता है कि छः से बारह तक की NCERT आप पहले से पढ़ लीजिए। ओके, तो छः से बारह तक की NCERT आप पहले से पढ़िए और फिर आगे देखा जाएगा, अगर ज़रूरत पड़ी तो हम बड़ी किताबें भी पढ़ाना शुरू करेंगे। फ़िलहाल मैं छः से बारह तक की NCERT शुरू करूंगा और सबसे पहले इतिहास और भूगोल आपको पढ़ाऊंगा। ओके, छः से लेकर बारह तक की, और उसकी क्लासेस आएंगी बीच बीच में, तो उसको आप पढ़ते रहिए। इससे क्या होगा कि आपका इतिहास भूगोल एकदम बेसिक से तैयार हो जाएगा, बेसिक से। ओके, क्योंकि हम छः सात आठ में पढ़ते ही नहीं हैं, इसलिए हमारा तैयार नहीं रहता, समझ में नहीं आता। बीच से जब हम आ, कोई किताब लेकर पढ़ते हैं तो समझ में नहीं आता। इसलिए अगर आप बेसिक से पढ़ेंगे छः से बारह तक की, तो फिर आपको कहीं से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ओके, तो क्लासेस जल्दी आने वाली हैं और आप लोग तैयार रहिए, और जैसे क्लास आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, इसलिए आप बेल आइकन पहले से दबा के रखिए। ओके।